नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षाप्रवाह में। और दोस्तों मैं करुणा आज आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ आपकी सेकंड TRM BOARD EXAM की datesheet. और बेटा जैसा कि आप लोगों को पता है कि आपके 26 तारीख से एग्ज़ाम स्टार्ट होने थे, तो ये देखिए साढ़े दस से साढ़े बारह के बीच दो घंटे का जो आपका पेपर होना है, कुछ सब्जेक्ट्स में एक का और कुछ सब्जेक्ट्स में डेढ़ घंटे का पेपर होना है। उसके अकॉर्डिंग 26 तारीख को जो आपका एग्ज़ाम है उसको आप यहाँ पर देख लीजिए। और ये 28 अप्रैल को जो आपके एग्ज़ाम होने हैं आप उनको भी यहाँ पर पे यहाँ पर ध्यान रख सकते हैं। और इसके बाद 28 अप्रैल के बाद 2 मई को देखो बेटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट एग्ज़ाम है आपका, जो कि हिंदी इलेक्टिव और हिंदी कोर दोनों साढ़े दस से साढ़े बारह के बीच आपके 2 मई को हैं। और उसके बाद बेटा 4 मई बुधवार को आपका जो एग्ज़ाम है वो आपका डांस वगैरह है। अगर हॉर्टिकल्चर इसके अंदर एक सब्जेक्ट यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, तो आ, कुछ स्टूडेंट्स के पास ये है। और उसके बाद एक मेन एग्ज़ाम है बेटा आपका 6 मई को, जो कि ज़ीरो थ्री नाइन कोड है, सोशोलॉजी का बेटा पेपर है यहाँ पर आपका। 7 तारीख को बेटा आपका केमिस्ट्री का एग्ज़ाम होने वाला है। और 10 मई को बेटा आपके और कुछ एग्ज़ाम्स हैं जो कि कुछ लिमिटेड बच्चे ही इन सब्जेक्ट्स को ले रहे होते हैं। और उसके बाद बेटा ग्यारह, ग्यारह मई को बेटा आपका लैंग्वेज, जो आपकी सेकेंड लैंग्वेज है, पंजाबी, तमिल, तेलुगु, इस तरह के इसमें कुछ लैंग्वेज दे रखी हैं। अगर आप लोगों के पास इनमें से कुछ लैंग्वेज हैं तो इसका एग्ज़ाम है। और उसके बाद बेटा 12 मई को आपका मार्केटिंग का एग्ज़ाम होगा, जो कि डेढ़ घंटे का पेपर है। उसके बाद 13 मई को बेटा बहुत इंपॉर्टेंट एग्ज़ाम है आपका, जो कि इंग्लिश इलेक्टिव और इंग्लिश कोर के लिए होने वाला है, 2 घंटों का ये पेपर है। 17 मई को बेटा आपका बिजनेस स्टडी, कॉमर्स वाले बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट पेपर बिजनेस स्टडी और बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन का एग्ज़ाम है। और बेटा इसके बाद 18 मई को आपका है ज्योग्राफी का पेपर, 029 कोड है इसका। बृहस्पतिवार 19 मई को आपका फैशन स्टडीज़ का पेपर होने वाला है। और उसके बाद 20 मई को फिज़िक्स, साइंस वाले बच्चों का फिज़िक्स पेपर है। और 21 मई को बेटा आपका योगा और चाइल्डहुड केयर एंड एजुकेशन, इस तरह के कुछ सब्जेक्ट्स हैं। और उसके बाद 23 मई को बेटा आपका अकाउंटेंसी, कॉमर्स वाले बच्चों का अकाउंटेंसी ज़ीरो पचपन कोड 23 मई को है। 24 मई को पॉलिटिकल साइंस है बच्चों। 25 मई को होम साइंस है। 26 मई को बेटा आप लोगों ने कुछ म्यूज़िक अगर आप लोगों ने लिया हुआ है तो music, health care, cost accounting, इस सब का पेपर आपका बेटा 26 मई को होने वाला है।
और बेटा सत्ताईस मई को आपका होगा financial marketing, typography, medical, textile design, ये सारा आपका सत्ताईस मई को है। अट्ठाईस मई को बेटा बहुत बड़ा पेपर इकोनॉमिक्स का पेपर है। तीस मई को बेटा बायोलॉजी है और इकतीस मई को बेटा आपने अगर उर्दू, संस्कृत और इस तरह से कुछ एक्स्ट्रा सब्जेक्ट्स ले रखे हैं या मेन सब्जेक्ट भी हैं अगर किसी के, तो वो इकतीस मई को है। और बेटा फर्स्ट जून को आपका एग्रीकल्चर, बैंकिंग, मास मीडिया ये पेपर हैं। बेटा दो जून को आपका फिज़िकल एजुकेशन है, फिज़िकल एजुकेशन वाले बच्चों के लिए जीरो अड़तालीस कोड। और चार जून को है बेटा आपका नेशनल कैडेट क्रॉप्स जो कि एनसीसी होता है। इसके अलावा और भी कुछ सब्जेक्ट्स हैं। और छः जून को बेटा बहुत इंपॉर्टेंट पेपर, मेरा फेवरेट पेंटिंग, तो पेंटिंग का एग्ज़ाम बेटा आपका छः जून को है। स्कल्पचर, ग्राफिक ये छः जून को रहे हैं बेटा, और ये आपका एक घंटे का होगा, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। सात जून को बेटा आपका मैथ्स का पेपर है, अप्लाइड मैथ्स एंड मैथ्स का पेपर सात जून को। नौ जून को बेटा आपका टूरिज्म वगैरह और ये सब। दस जून को फिर एक बड़ा पेपर है आपका हिस्ट्री, और तेरह जून को आपका कंप्यूटर साइंस, आईपी तेरह जून को, ठीक है। कॉमर्स वाले बच्चे, कुछ साइंस वाले बच्चों के पास भी कंप्यूटर रहता है। और बेटा देखो चौदह तारीख को जो आपका पेपर है वो है संस्कृत का, लीगल स्टडीज़ का। साइकोलॉजी का एग्ज़ाम जो होगा बेटा वो पंद्रह जून को होगा। तो बेटा ये थी आपकी ट्वेल्थ क्लास की date sheet. इसके अलावा कुछ चीज़ें जो यहाँ पर आपको बताई गई हैं वो आपको फॉलो करनी है एग्ज़ाम में। मतलब आपको अपना खुद का सैनिटाइज़र लेकर के जाना है, ठीक है। और आपको इस तरह से मास्क पहनना है कि जो आपके मुंह को, नाक को कवर करे। सोशल डिस्टेंसिंग का बेटा आपको पालन करना है। इसके अलावा आपको मतलब अपने पेरेंट्स से इस तरह से आपके पेरेंट्स की बातों को आपको फॉलो करना है और कोविड नाइन्टीन के नियम का यहाँ पर आपको पालन करना है, ठीक है। और माता पिता को ये ध्यान रखना है कि उनका बच्चा बीमार ना हो एग्ज़ाम जब देने के लिए वो आए। और बाकी चीज़ें जो एग्जामिनेशन सेंटर में आपको बोली जाएंगी वो आपको बहुत अच्छे से फॉलो करनी है। अपना एडमिट कार्ड बेटा आपको लेकर के जाना है और जो आपका date sheet है, एडमिट कार्ड है, उस पर जितने आवर आपका एग्ज़ाम के लिए दिए गए हैं उतने आवर का आपका पेपर होगा। और बेटा स्टूडेंट्स को क्वेश्चन पढ़ने के लिए पंद्रह मिनट का टाइम एक्स्ट्रा दिया जाएगा। और अगर आपको इसके बारे में और भी कुछ जानकारी देखनी है तो आप C B S E dot government in की साइट पर जा कर के देख सकते हैं। तो बेटा ये थी आपकी BOARD EXAM की date sheet. और अब आप जल्दी से लग जाइए, मेहनत कीजिए जिससे कि आप जल्दी से जल्दी बहुत अच्छे से मार्क्स लेकर के आ सकें। अच्छा बेटा, मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि इस तरह की जानकारी आपको जल्दी से जल्दी मिलती रहे।